Good morning students, welcome to St. Michael's Academy Bettiah e learning class of Urdu standard seven. बच्चों, आज हम लोग सबक पाँच माफ़ी और intaqam का सवाल जवाब करेंगे। मानी पढ़िए और याद कीजिए। गनीमत, मेहरबानी, सरजद, गलती हो जाना होना, करतूत, बुरे काम, पोशीदा, छुपा हुआ, गिरफ्त, पकड़, चश्म पोशी, नज़रअंदाज करना, नादम, शर्मिंदा होना, intaqam, बदला। सवालात। सवाल एक, गनीमत कैसे लोग होते हैं? जवाब, गनीमत वह लोग होते हैं जिनमें खूबियाँ ज़्यादा और बुराइयाँ कम हो। सवाल दो, हम अपनी ख़ताओं को क्यों पहचान नहीं पाते? जवाब, हम अपने करतूत की जांच में गफलत से काम लेते हैं, इसी सबब से अपनी ख़ताओं को पहचान नहीं पाते। सवाल तीन, भले लोग सबके साथ कैसा बर्ताव करते हैं? जवाब, भले लोग सबके साथ नरमी का बर्ताव करते हैं। सवाल चार, दूसरों की बुराइयों को देखकर अनजान बन जाने को क्या कहते हैं? जवाब, दूसरों की बुराइयों को देखकर अनजान बन जाने को चश्मपोशी कहते हैं। सवाल पाँच, बदले के काबिल कौन सी ख़ताएँ होती है? जवाब, बदले के काबिल सिर्फ वह ख़ताएँ होती है जिनका करने वाला समझाने के बाद भी नादम न हो और अपनी ख़ता को मानने के लिए तैयार न हो, बल्कि उस पर कायम रहने की ज़िद करे। सवाल तीन में दिया गया है कवायद। इस्म किसे कहते हैं? जैसे हामिद शहर में रहता है, गंगा बह रही है, ताजमहल चमक रहा है, आदमी जा रहा है, बकरी चर रही है। इनमें हामिद, गंगा, ताजमहल, आदमी, बकरी ये सब किसी चीज़, शख्स या जगह के नाम है, इसलिए ये इस्म है। तो इस्म किसे कहते हैं? किसी ख़ास जगह या चीज़ के नाम को या शख्स के नाम को इस्म कहते हैं। हामिद शहर में रहता है, हामिद किसी ख़ास आदमी का नाम है। गंगा बह रही है, गंगा ख़ास नदी का नाम है। ताजमहल चमक रहा है, ताजमहल एक ख़ास इमारत का नाम है। वो इस्म जो किसी ख़ास आदमी, जगह या चीज़ का नाम हो उसे इस्म मुर्फ़ा कहते हैं। हामिद, गंगा, ताजमहल ये सब क्या है? इस्म मुर्फ़ा है। आदमी जा रहा है, आदमी किसी ख़ास आदमी का नाम है। बकरी चर रही है, बकरी किसी ख़ास बकरी का नाम है।
ये सब इसमें मरफ़ा है। वह इसमें जो एक तरह की तमाम चीज़ों के लिए बोला जाए, वह इसमें नकरा कहलाता है। आदमी और बकरी क्या है? इसमें नकरा है। Thank you.